तेरे बिना ना सांस लूं मैं जीऊं एक पल भी रह।
दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको नए तरह का lyrics status एडिटिंग करना सिखाने वाला हूं, जिसका प्रीव्यू अभी आपने स्क्रीन के ऊपर देखा। आप किस तरीके से बनाएंगे आज के इस वीडियो में आपको कंप्लीट स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। Status को बनाने के लिए आपको किन किन चीज़ों का यूज करना होगा वो सभी मैं आपको दे दूंगा। पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि उससे पहले आपको किन किन चीज़ों की ज़रूरत होगी। देखिए, जो Status आप क्रिएट कर रहे हैं उसके लिए आपको lyrics की ज़रूरत होगी। जो सॉन्ग आप सेलेक्ट कर रहे हैं, अगर जो सॉन्ग मैंने सेलेक्ट किया है, अगर आप भी उसी सॉन्ग का यूज कर रहे हैं तो मैं जो उस सॉन्ग की lyrics है वो मैं आपको दे दूंगा। बट अगर मेरे अलावा अगर आप दूसरा सॉन्ग यूज करते हैं तो उसकी lyrics के लिए आप गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन करेंगे, वहाँ पर उस गाने का नाम लिखेंगे तो उस गाने की जो lyrics है वो आ जाएगी। आप अपने मोबाइल में नोटपैड ऐप के अंदर उस lyrics को पेस्ट कर देंगे ताकि जब भी आपको जिस भी लाइन की ज़रूरत होगी आप कॉपी करके उसका यूज कर सकते हैं। जो गाना मैंने यूज किया है, अगर आप उसी गाने का यूज करते हैं Status को बनाने के लिए तो आपको उस गाने की जो lyrics है वो मैं आपको दे दूंगा। यहाँ पर आप ओपन करेंगे alight motion एप्लीकेशन को, ओपन करते ही आपके सामने इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर मैं आपको स्टेप बाय स्टेप कंप्लीट बताने वाला हूँ। प्लस पर आपको क्लिक करना है, पेंसिल के आइकन पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको एक हज़ार अस्सी तेईस चालीस रेजुलेशन को सिलेक्ट करने लेना है। फ्रेम रेट पर यहाँ पर आप आठ पर साठ आर साठ सेलेक्ट कर लेंगे, नहीं तो तीस रहने देंगे। ब्लैक बैकग्राउंड सेलेक्ट करने के बाद आपको क्रिएट प्रोजेक्ट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको प्लस पर क्लिक करना है, ऑडियो पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप एक ऑडियो ऐड कर लेंगे, जो ऑडियो मैं यूज करने वाला हूँ। तो ऑडियो की साइज आप यहाँ पर तीस सेकंड रख लेंगे, क्योंकि जो भी Status हम बनाते हैं उसकी मैक्सिमम साइज तीस सेकंड होती है, तो मैं तीस सेकंड इसकी साइज रख लेता हूँ। फालतू जो साइज है इस पर आप क्लिक करके पीछे से आप रिमूव कर देंगे और आगे आ जाएंगे। अब आपको एक वाइट कलर का जो टेम्पलेट है वो मैं आपको दे दूंगा, तो आप क्या करेंगे, टेम्पलेट को यहाँ पर ऐड करेंगे। प्लस पर आपको क्लिक करना है, इमेज एंड वीडियो पर आप क्लिक करेंगे, यहाँ पर उस टेम्पलेट को ऐड कर लेते हैं। इस तरह का टेम्पलेट मिल जाएगा, सिलेक्ट करेंगे और आप इसे ऐड करेंगे। उसके बाद आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना, आप इसको यहाँ से फुल स्क्रीन कर लेंगे, टेम्पलेट फुल स्क्रीन के अंदर हो जाएगा। ब्लेंडिंग एंड ओपेसिटी पर आपको क्लिक करना है, लाइटन पर क्लिक करेंगे और स्क्रीन पर क्लिक कर देंगे सिंपल से। उसके बाद आप टेम्पलेट को उतना रख लेंगे जितना कि हमारा गाना है। तो हम तीस सेकंड का गाना ले रहे हैं तो उतना ही हम टेम्पलेट को रख लेते हैं, फालतू को हटा देते हैं और आगे आ जाते हैं। अब आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको फ़ोटो ऐड करने होंगे, तो प्लस पर आप क्लिक करेंगे, इमेज एंड वीडियो पर आपको क्लिक करना है। जो फोटो यहाँ पर ऐड करनी है वो सारे फ़ोटो मैं आपको दे दूंगा, तो आप उनका यूज कर सकते हैं। यहाँ पर आप फ़ोटो को सिलेक्ट करेंगे, आपको बॉय का गर्ल का दोनों का जो फ़ोटो है वो मिल जाएगा। तो पहले मैंने यहाँ पर लड़की का फ़ोटो सिलेक्ट किया, आप इसको यहाँ से जूम करेंगे और यहाँ पर सेट करेंगे इस तरीके से। उसके बाद आप इस फोटो को इस टेम्पलेट के नीचे लेकर आएंगे। आगे आप जाएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये टेम्पलेट कहाँ तक है, तो ये टेम्पलेट हमारी जो फर्स्ट इफेक्ट है टेम्पलेट की वो यहाँ तक, यहाँ से दूसरी इफेक्ट स्टार्ट होती है, तो यहाँ तक है हमारी फर्स्ट इफेक्ट। तो हम इस इमेज पर क्लिक करते हैं, यहाँ तक इस इमेज को ले लेते हैं। अब आपको इस बीच में आना है, यहाँ पर आप इमेज पर क्लिक करेंगे, मूव एंड ट्रांसफर से आप इमेज को जूम करेंगे। यहाँ पर इमेज क्रॉप नहीं होनी चाहिए, इस तरीके से इमेज यहाँ पर बरोबर दिखनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद आप आगे जाएंगे, इसको प्ले करके देखेंगे तो इस तरीके से ये इफेक्ट प्ले होगी, जो कि देखने में बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगेगी। उसके बाद अगली जो इफेक्ट है वो हमारी यहाँ से स्टार्ट हो रही है, तो हमें यहाँ पर दूसरी इमेज को ऐड करना होगा। प्लस क्लिक करेंगे इमेज एंड वीडियो पर से आप लड़के की या लड़की की जिसकी भी इमेज ऐड करना चाहते हैं सिलेक्ट करेंगे। मैं यहाँ पर एक लड़के की ले लेता हूँ, उसके बाद लड़की की वापस। तो मैंने ये वाली इमेज सेलेक्ट की और आप इसको यहाँ पर सेट कर देंगे। उसके बाद आप इस इमेज को नीचे लेकर आ जाएंगे, टेम्पलेट के नीचे। आगे आप जाएंगे, ये इफेक्ट कहाँ पर ख़त्म हो रही है उतनी आप इस फोटो की साइज को रख लेंगे। मैक्सिमम ये होगी यहाँ पर दस तक, यहाँ तक है। तो मैं इस फोटो के साइज़ को भी इतना रख लेता हूँ। तो फोटो पर आप क्लिक करेंगे और जस्ट आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे, फ़ोटो की साइज़ उतनी हो जाएगी। अब आप यहाँ से फ़ोटो को जूम कर लेंगे ताकि फ़ोटो इधर उधर से क्रॉप नहीं होगा। सही तरीके से आप परफेक्ट सेट कर देंगे फ़ोटो को, ठीक है। इस तरीके से ये फ़ोटो दिखेगा। उसके बाद आपको तीसरे फ़ोटो को भी ऐड कर लेना है, यानी कि आपको सेम प्रोसेस है, आगे सारे फ़ोटो को आपको इसी तरीके से ऐड कर लेना है। तो मैं दो तीन फ़ोटो ऐड करने पड़ेंगे, तो मैं सारे फ़ोटो को जल्दी से ऐड कर लेता हूँ। इस बार मैंने ये वाला फ़ोटो सेलेक्ट किया, आप इसको यहाँ पर सेट करेंगे इस तरीके से। उसके बाद आप इसको नीचे लेकर आ जाएंगे और आप इसको जहाँ पर तक, जहाँ तक ये इफेक्ट है वहाँ तक आप इस फ़ोटो की साइज़ को रख लेंगे। तो हमारी जो इफ़ेक्ट है वो यहाँ तक है। तो हम फ़ोटो पर क्लिक करते हैं, इसकी साइज़ को उतना, सॉरी ये वाली में इस साइज़ को इतना रख लेते हैं। अब आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको फ़ोटो को जूम कर लेना है। मूव एंड ट्रांसफ़र से क्लिक करने के बाद जूम करके परफेक्ट सेट करेंगे फ़ोटो को इस तरीके से, तो देखने में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो इस तरीके से आपको सारे फ़ोटो को ऐड कर देना है। मैं फटाफट दो तीन फ़ोटो और हैं तो ऐड कर देता हूँ। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर सारे फ़ोटो को बिल्कुल सही तरीके से ऐड कर दिया है। आपको भी इसी तरीके से सारे फ़ोटो को ऐड करने के बाद आगे आ जाना है। आगे आने के बाद आपको एक पीएनजी इमेज ऐड करनी होगी। प्लस पर आप क्लिक करेंगे, इमेज एंड वीडियो पर आप क्लिक करेंगे, आपको एक पीएनजी इमेज मैं आपको दे दूंगा। इस तरह की पीएनजी इमेज मिल जाएगी, सिलेक्ट करेंगे और आप इसको यहाँ पर सेट करेंगे इस तरीके से परफेक्ट। उसके बाद आपको इमेज पर क्लिक करना, बिल्कुल लास्ट में जाएंगे, जस्ट आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे तो इमेज की साइज उतनी हो जाएगी। यहाँ पर ये इमेज बाहर आ, आ गई है, तो उतनी हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद क्या करना, अब आपको lyrics यहाँ पर डालनी होगी। तो मैंने आपको बता दिया कि lyrics को आपको कॉपी कर लेना है। गूगल क्रोम ब्राउज़र पर जाकर आप उस गाने का नाम सर्च करेंगे, जो भी गाना आप यूज कर रहे हैं उस गाने की lyrics आ जाएगी। कॉपी करके आप नोटपैड ऐप पर अपने मोबाइल फ़ोन में उस एप्लीकेशन के अंदर पेस्ट कर देंगे लिरिक्स को, ताकि जब भी ज़रूरत पड़ेगी आप कॉपी करके यूज कर लेंगे। अब आपको क्या करना है, प्लस पर क्लिक करना है, टैग पर आप क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको लिरिक्स डालना होगा। तो मेरी जो लिरिक्स है वो मैंने नोटपैड ऐप के अंदर लिख रखी है, जो कि मैं अपने हर वीडियो में आपको कंप्लीट बताता हूँ। तो मेरी जो फर्स्ट लाइन है ये रही, मैं इसको यहाँ से कर लेता हूँ कॉपी। उसके बाद ओपन करता हूँ alight motion एप्लीकेशन को। यहाँ पर आप अपनी फर्स्ट लाइन को पेस्ट करेंगे और जो आपके जो लिरिक्स आपने डाला है उसके अगले जो शब्द है ना वो सभी आपको बड़े ही लिखने हैं, ये आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर जो एन है ये बड़ा छोटा है, एन बड़ा करना, इस तरीके से आपको बड़ा बड़ा लिखना है, जो कि देखने में बहुत ही ज़्यादा प्रोफेशनल लगेगी हमारी लिरिक्स। उसके बाद आपको ऊपर क्लिक करना है, इसको बिल्कुल मिडल में ले लेंगे। यहाँ पर रोबोट रेगुलर इस पर आपको क्लिक करना है, ये वाला फॉन्ट आप सिलेक्ट करेंगे और कलर पर क्लिक करेंगे, ब्लैक कलर सेलेक्ट कर लेंगे इसके अंदर और उसके बाद राइट। आप इस जो फॉन्ट है उसको आप यहाँ पर सेट कर देंगे नीचे और आप इसको छोटा करेंगे और इसकी साइज को इंक्रीज कर लेंगे यहाँ से, इतना काफ़ी है। उसके बाद राइट पर आप क्लिक कर देंगे, मूव एंड ट्रांसफ़र से आप इसको यहाँ से जूम कर लेंगे और आप इसको रोटेट करेंगे फॉन्ट को, ठीक है, थोड़ा सा और छोटा करेंगे। इस तरीके से आप इसको परफेक्ट सेट कर देंगे। अब आप सुनेंगे जो आपकी फर्स्ट की लाइन है वो कहाँ से कहाँ तक है। तो मेरी जो फर्स्ट लाइन है वो यहाँ तक आ रही है। तो यहाँ पर मैं लिरिक्स पर क्लिक करते जस्ट यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ तो उसकी साइज उतनी हो जाएगी। अब आपको इसके अंदर इफेक्ट डालनी होगी, तो आप यहाँ पर एक project इंपोर्ट कर लेंगे जो कि मैं आपको दे दूंगा। उस प्रोजेक्ट में आप जाएंगे, जैसे अगर प्रोजेक्ट आपको मिल जाएगा, ये स्टैक पर आपको क्लिक करना है, इफेक्ट पर क्लिक करेंगे, थ्री डॉट पर क्लिक करके आपको कॉपी इफेक्ट का लेना है। उसके बाद उसी प्रोजेक्ट में चले जाएंगे जो कि अभी आप बना रहे हैं। इस प्रोजेक्ट में जाने के बाद यहाँ पर आप लिरिक्स पर क्लिक करेंगे, इफेक्ट पर आपको क्लिक करना, थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे और पेस्ट इफेक्ट कर देंगे तो वो इफेक्ट पेस्ट हो जाएगी। आप इसको यहाँ से प्ले करके देख सकते हैं, इफेक्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगेगी आपको। यहाँ पर अलग अलग तरह का कलर भी है, साइड और सब कुछ इनेबल है ऑलरेडी। आगे आपको करना क्या है, अगली लाइन लिखने के लिए आप इस पर क्लिक करेंगे टैग पर, यहाँ पर आपको क्लिक करना है, यहाँ से आप कॉपी लेयर कर लेंगे। उसके बाद दूसरी लाइन जहाँ से भी आपकी स्टार्ट हो रही है वहाँ पर आप जाकर यहाँ पर क्लिक करेंगे और पेस्ट लेयर कर देंगे तो सेम लेयर आगे पेस्ट हो जाएगी। आपको जाना है अपने नोटपैड ऐप के अंदर, दूसरी जो लाइन है इसे आप कॉपी करेंगे, उसके बाद फिर से alight मोशन एप्लीकेशन के अंदर आएंगे, इस पर क्लिक करेंगे, उसके बाद एडिट टेक्स्ट पर आप क्लिक करेंगे, जो लिरिक्स पहले वाली थी इसको आप हटा देंगे और इसके भी अगले अगले जो शब्द है उसको आप बड़ा लिख लेंगे और उसके बाद राइट पर क्लिक करके इसको यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। यहाँ यानी कि जो फर्स्ट लाइन लिरिक्स थी वो अलग थी और हमारी जो सेकंड लाइन है, सेकंड जो लिरिक्स है सॉरी, वो हमारी अलग हो गई है। अगर आप इसके अंदर कलर भी चेंज करना चाहते हैं तो इस पर आप क्लिक करेंगे, कलर एंड फिल पर क्लिक करेंगे, वाइट कलर या फिर आपको यहाँ पर ग्रीन कलर जो भी अच्छा लगता है वो कलर सेलेक्ट कर सकते हैं आपके हिसाब से। यहाँ पर आपका Status अच्छा बनना चाहिए, यही आपको ध्यान रखना है। आगे सेम प्रोसेस है, इस तरीके से आपको पेस्ट करना है और लिरिक्स ही चेंज करनी है। सुन लेना है कि कहाँ पर कौन सी लाइन आ रही है, मैं आपको लिरिक्स दे दूंगा। अगर मेरे अलावा दूसरी लिरिक्स यूज करते हैं तो मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। इस तरीके से आपको पूरा यहाँ पर आपको पूरा Status कंप्लीट है। अब आपको अगर अपना लोगो कुछ भी ऐड करना चाहते हैं तो ऐड कर सकते हैं। सेटिंग के पास वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है, वीडियो को सिलेक्ट करेंगे, जस्ट आप एक्सपोर्ट पर क्लिक कर देंगे तो आपका जो Status है वो गैलरी में सेव हो जाएगा सक्सेसफुल।